Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, आज की वीडियो में मैं waxtherapy यानी Praffin therapy, जिसे मोम थेरेपी भी कहते हैं, इसके बारे में डिटेल में बात करूंगी। इसके अंतर्गत पैराफिन स्नान यानी paraffin bath, paraffin painting एवं Praffin dip आता है। दोस्तों, इसके पहले मैं hidropherapy क्या है, इसके अंतर्गत whirlpool bath, immersion bath, cryotherapy आदि के बारे में डिटेल में बता चुकी हूँ। उस वीडियो को आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं। दोस्तों, चलिए जानते हैं आज के टॉपिक waxtherapy यानी Praffin therapy, जिसे मोम थेरेपी भी कहते हैं, ये क्या है। दोस्तों, इसके अंतर्गत Praffin therapy के अंतर्गत, जिसे waxtherapy भी कहते हैं, आप कंफ्यूज मत होइएगा, कभी waxtherapy नाम से भी पूछ सकता है क्वेश्चन, Praffin therapy के नाम से भी पूछ सकता है एंड मोम थेरेपी के नाम से भी पूछ सकता है। इसके अंतर्गत Praffin bath यानी पैराफिन स्नान and paraffin painting, paraffin dip आता है। तो सबसे पहले बात करूंगी पैराफिन स्नान यानी Praffin bath या वैक्स, Wax bath. यह क्या होता है दोस्तों? Praffin bath यानी Wax bath का प्रयोग, इस विधि का उपयोग जोड़ों की चोटों के लिए, विशेषकर हाथ व पैर के जोड़ों की, छोटे जोड़ों की तथा घुटनों के लिए किया जाता है इसका प्रयोग। इसके अलावा हड्डी टूटे अंग पर प्लास्टर खुलने के पश्चात इस चिकित्सा का प्रयोग किया जाता है। यानी इसका प्रयोग किस पे किया जाता है? जोड़ों की चोटों पर, विशेषकर हाथ और पैर के छोटे जोड़ जो होते हैं, जैसे कि घुटने का हो गया जोड़, कोहनी का जोड़ हो गया, इन जोड़ों की चिकित्सा के लिए पैराफिन स्नान यानी Praffin bath का प्रयोग किया जाता है। इससे क्या होता है दोस्तों, हमारा रक्त परिसंचरण तंत्र बढ़ता है, दर्द कम होता है, चोटग्रस्त भाग को आराम मिलता है एंड पैराफिन इस तरह मोटी हो जाने से ऊष्मा हानि से बचाव करता है। किस प्रकार किया जाता है, इसकी तकनीकी क्या है करने की, तो इसमें किस तकनीकी से किया जाता है, सबसे पहले दो केजी ठोस मोम लेते हैं और एक केजी पेट्रोलियम जेली और एक केजी द्रव मोम यानी तरल मोम लेते हैं और तीनों को चालीस चालीस डिग्री सेंटीग्रेड तक अलग-अलग गर्म करके मिश्रण तैयार करते हैं। तीनों को फिर मिला देते हैं। फिर इस मिश्रण का आदर्श तापमान कितना होता है, चालीस से अड़तालीस डिग्री सेंटीग्रेड। दोस्तों, ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि Praffin bath में जो मिश्रण होता है उसका आदर्श तापमान कितना होता है, तो चालीस से अड़तालीस डिग्री सेंटीग्रेड।
फिर क्या किया जाता है, मिश्रण तैयार करके चोटिल अंग पर जहाँ पे चोट लगा है वहाँ पे बैंडेज या पट्टी बांधेंगे सबसे पहले। उसके बाद उस पर बूंद बूंद तीन तीन मिनट के अंतराल पर टपकाया जाता है, छः से बारह बार दोहराया जाता है इसको। इसका समय बीस से तीस सेकेंड, इसका समय कितना होता है, बीस से तीस सेकेंड का होता है और इस प्रकार इसको छः से बारह बार दोहराया जाता है। चिकित्सा के पश्चात इसको कपड़े से ढक दिया जाता है। इसका उपयोग कहाँ पे नहीं किया जाता है दोस्तों, घाव पर, चर्म रोग है और कोई अंग शून्य हो गया है या ब्लड प्रेशर है, तो इस सब में Praffin bath का प्रयोग नहीं किया जाता है। दूसरा है Praffin painting. Paraffin painting में क्या होता है, जो मिश्रण होता है उसको ब्रश की सहायता से यानी ब्रश की सहायता से चोटग्रस्त भाग पर यानी जहाँ पे जिस जोड़ पर चोट लगा है वहाँ पे पेंटिंग स्वरूप उस पे पेंट कर दिया जाता है। यानी कि इसमें भी क्या होता है, ध्यान देने वाली बात यह होता है कि चोटग्रस्त जोड़ पर पहले किसी कपड़े या पॉलीथीन से इसको ढक दिया जाता है। उसके बाद यह प्रक्रिया 6 से 12 बार दोहराई जाती है, जिसकी अवधि 15 से 20 मिनट तक होनी चाहिए, यानी 15 से 20 मिनट तक ऐसा किया जाता है। इस चिकित्सा के पश्चात पैराफिन हटाकर चोटग्रस्त जोड़ को कपड़े या तौलियों से ढक देना चाहिए, जिससे कि उष्मा बनी रहे। यानी कि इसका प्रयोग करने से पहले किसी कपड़े या पॉलीथीन का प्रयोग किया जाता है। फिर चिकित्सा जब आप कर लेते हैं उसके बाद उस चोटग्रस्त भाग को तौलिए से ढक देते हैं कि उसमें उष्मा बनी रहे। नेक्स्ट होता है Paraffin dip. डिप मतलब उसमें डुबो देना, यानी कि इस विधि में चोटग्रस्त जोड़ को पैराफिन के मिश्रण में क्या किया जाता है, डुबो दिया जाता है। इस प्रक्रिया को कई बार दोहराया जाता है, जिसमें चिकित्सा की अवधि 15 से 20 मिनट की होती है। तो दोस्तों ये था आपका Praffin therapy. इसके अंतर्गत paraffin bath, paraffin painting, paraffin dip तीन आते हैं। Praffin bath में बूंद बूंद टपकाया जाता है मिश्रण को। Praffin painting में ब्रश की सहायता से चोटग्रस्त स्थान पर पेंटिंग कर दिया जाता है और Praffin dip में उस मिश्रण में चोटग्रस्त भाग को डुबो दिया जाता है। तो I hope कि दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए एंड ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक भी शेयर कीजिए दोस्तों। एंड दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में आपका Electro therapy रहेगा, जिसके अंतर्गत diathermy, diapers therapy, ultrasound, infrared range range, ultraviolet range, इसके बारे में बताऊंगी। तो दोस्तों यदि आप चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे नेक्स्ट टाइम जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचता रहे। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।